हलो डियर स्टुडेंट्स वेरी गुड मॉर्निंग तोल आफ यू वेलकम टू डियास इजे हम कलास इसा डिजिटल इनिशेटिव बैर डिरेक्टर स्कूल एजुकेशन जमू क्लास सेमत में हमने एक पोएम उठाई हुई है विंडोज पिछली वीडियो में हमने उसका कवर क है उनका मीनिंग एक एक लाइन का हमने निकाला था आंदा वे तो मैं कलास रूम आई वाग डॉन दा लॉन कोरीडोर पास्ट दा हंडर सा बुक्स देर पिक्चर जैकेट्स और मैं बुक्स के जरिए क्या क्या देखता हूं तो एक सिंबल सिंबलाइज किया था विंडो को इसका जो है जो नेक्स सेक्षन है उसको कवर करेंगे जैसे सबसे पहले एक कोस्चन आता आपके एक्जाम में समरी आफ दव पॉयम लिखना तो समरी भी याद होनी चाहिए तो सबसे पहले आज हम डिसकस करेंगे इसकी समरी बोट सारी अलग चीजें देखता है यह सीज इस अलग पिक्चर चावर साब बूक्स अनिमल्स अब प्लेस्टे अट जाहां वो गया है निया वो भी देखता है तो एक जो बच्चे की फीलिंग्स होती है कलास्रूम और उसके सरोंडिंग के बारे में वो फीलिंग्स को डेपिसिट किया है पॉइट ने यह दुनिया को किस के देखता है विंडो के जरिये यहां पर नहीं गया लेकिन फिर भी यह विंडो के जरिये इनको देखता है विंडो से जब भार देखता है तो इस सब चीज़े उसे दिखती है यानि बुक से जब देखता है तो उसे यह सब चीज़े दिखती है तो फिर एक जगा यूज किया है वर्ड उसने एक फ्रेज तो अधर कलास्रूम तो वहां पर यह बोलता है कि वह मैसेज पासन करता है दूसरे कलास्रूम में भी दूसरे ओफिस में भी ताकि उसे चांस मिले एक मोर मौका मिले इन चीज़ें को रपीटिड ली देखने का तो एक छोटा सा बिल्कुल नट्शल में पॉयम की समरी है तो आप इसको नोट डॉन कर दें फिर इसके जो क्वेश्चन है टेक्स्ट बॉक क्वेश्चन विए ड़स दस्पीकर वाक कहां जा रहा था हो तो लॉंग कॉरिड़ूर दस्पीकर वाक्स डॉन दा लॉंग कॉरिड़ूर अन्दा वे तो इस कलास्रूम क्या विव उसको मिलता है विंडू से इस डल और एक्साइटिंग डल है क्या एक्साइटिंग है पिक आउट वर्स इन सपोर्ट आप यूर अन्सर कुछ वर्स अप लिखिये जिससे पता चले क्या आपका अन्सर सही है तो यह एक्साइटमेट है पोईट के लिए ना की डाल आपको बचाते हैं वाइस अपने आपको बचाते है वाइस अपने आपको बचाते है पलेग्रोंड में क्यों कोई नहीं है पलेग्रोंड लुक्स डैजर्टे तरी क्यों नहीं मूख कर रहे हैं चिल्डरन आर बिजीन कलास्रूम एंड इट कोल आउट साइट बाहर वो ठंडी है बच्चे सारे कलास्रूम में Name the things which the speaker sees in stanza 3, stanza 3 में इसको क्या-क्या दिखता है, deserted polar ground, grey number sky, rows of houses, chimney of closed down factory, why is the speaker willing to take the register or message to the office and the classroom, यह दूसरे classroom में क्यों जाना जाता है, the speaker is willing to carry, register our messages to other classroom, office or classroom, because it gives him a chance of seeing the exciting things again and again, उसे मौका मिलता है दुबारा यह exciting चीज़ें देखने का, इसलिए यह दूसरे कमरे में register लेके जा रहा है, why is I, who is I in the poem, यह I कौन है, यह speaker है, और यह speaker कौन है, student, एक student है इस poem में, जो यह poem कह रहा है, फिलिन्दब लेंक्स, with words given below, looks, willing, classroom, waterfalls, Africa, walks, seas, visited, looks होता देखना, willing, मर्जी से, classroom, जानते हैं आप, waterfall, जहां पानी उपर से नीचे गिरे, Africa, continent है, walks, चलना, seas, देखना, visited, कहीं विजिट करना, कहीं जाना, the poem is about a student who don't, walks down the long corridor, and days, days, different things, क्या देखता है तो, sees different things, he looks onto the worlds, through a window, he has never visited, he sees elephants in Africa, a jet airliner, cruising fair above the water clouds, waterfall, icebergs, and many other things, he is always willing to carry messages, or register to other classrooms, our office, as it gives him a chance, seeing these things again, and again, तो, यह fill in the blanks थे, आप यहां से कर सकते हैं, write down at least five words which have been repeated, repeated का मतलब क्या होता है, जो दो, एक से ज्यादा बार poem में आए, उनके वो words लिखिए, तो जैसे classroom, कितनी बार आया है, यह repeat हुआ है, तो आपने लिखना है, classroom कितनी बार इस poem में आया है, poem को एक बार पढ़ना है, हर एक word जो भी यहां पे लिखा है, इनको आपने देखना है, कितनी बार यह word आया है poem में, तो आपने homework में इसको note down करना है, world, पुरी poem को check out करना है, तो world को द तो इन सभी words को देखना है, अगर classroom दो बार आया है, तो आप क्या लिखेंगे, classroom लिखेंगे, उसके बाद दो लिखतेंगे, world अगर तीन बार आया है, तो इसको तीन लिखेंगे, ठीक है, इसी तरीके से, सभी words का, आपने number of times भी लिखना है, कि कितनी बार ये poem में repeat हुए है, तो थैंक यू, आज हमारी ये poem जो है, complete हो रही है, अब हम next में, दूसरी वीडियो में, दूसरी poem उठाएंगे, तो थैंक यू for staying with us, thank you very much.